तो नमस्कार आप सभी प्यारे साथियों को। आज का टॉपिक है janjatiyan, जिसके अंदर वो क्वेश्चन मैंने शामिल किए हैं जो उन्नीस सौ चौरानवे से एग्जाम के अंदर पूछे जाने लगे थे और जो 2022 तक के क्वेश्चन इसमें शामिल है। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखना, चाहे आप कोई भी एग्जाम दो, राजस्थान का RAS दो, BSTC दो, PTET दो या फिर सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड, इसमें से क्वेश्चन 100% एक क्वेश्चन आना पक्का है। तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखना। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि डामोर जनजाति की जाति पंचायत का मुखिया क्या कहलाता है? तो डामोर जनजाति की जाति पंचायत का मुखिया मुखी कहलाता है। इसमें ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भगवान मत्स्य अवतार का रूप किस जनजाति का माना गया है? तो जो भगवान मत्स्य अवतार का रूप है वो मीणा जनजाति में माना गया है। तो ऑप्शन इसमें बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने भीलों का संबंध नेग्रिटो प्रजाति से बताया? तो नेग्रिटो प्रजाति से बताने वाले मजूमदार थे। तो ऑप्शन इसमें बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भील किस देवता की केसर का पानी पीकर झूठ नहीं बोलते हैं? तो भील है वो ऋषभ देव या फिर जिन्हें कालाजी के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन डी इसमें बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सहरिया समाज में जो हताई है, तो हताई क्या है? तो सहराना के बीच एक छतरी नुमा गोल चौकोर झोपड़ी है जिसे हताई कहा जाता है। तो ऑप्शन इसमें बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुसूचित जातियां एवं जनजातियां संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अधि-, अधिसूचित की जाती है? तो अनुसूचित, अनुसूचित जातियां है वो आर्टिकल 341 और जो जनजातियां है वो 342 के अंदर है। तो इसमें ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनजाति जनसंख्या के आधार पर राज्य का देश में स्थान है। तो जनजाति जनसंख्या के आधार पर जो राज्य का देश में स्थान है वो छठा स्थान है। कहने का ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति के प्रतिशत के आधार पर राजस्थान का देश में स्थान है। तो आठवें का ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा, तेरहवां स्थान है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोड़िया देवी, जो कोड़िया देवी है वो किस जनजाति की कुल देवी है? तो कोड़िया है वो सहरिया जनजाति की कुल देवी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सहरिया क्षेत्र में कपिल धरा का मेला लगता है, वो कपिल धरा का मेला कब लगता है? वो कार्तिक पूर्णिमा को लगता है। तो ऑप्शन इसमें सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। मैंने मेले और त्यौहार आपको कंप्लीट करवा चुका हूं मैं फर्स्ट पार्ट, और इसका सेकंड पार्ट आपको बहुत ही जल्दी उपलब्ध करवा दूंगा मैं। तब तक के लिए आप वीडियो देखते रहना। अब है वाल्मीकि राज्य की किस जनजाति समुदाय के आदि गुरु है? तो वाल्मीकि वो सहरिया जनजाति के आदि गुरु माने जाते हैं। तो ऑप्शन ए बिल्कुल राइट है इसमें। अब नेक्स्ट है कि चैत्र विचित्र मेला किस जनजाति से संबंधित है? तो ये जो मेला है वो गरासिया जनजाति से रिलेटेड है। ऑप्शन इसमें बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस जनजाति की सबसे बड़ी विशेषता उनकी एकता है? तो सबसे बड़ी विशेषता उनकी एकता है वो कंजर जनजाति का है, जो मरने के बाद व्यक्ति के मुंह में शराब की बूंदें डालते हैं कंजर जाति के अंदर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रेम विवाह का प्रचलन, जो प्रेम विवाह का प्रचलन है वो किस जनजाति के अंदर है? तो वो गरासिया जनजाति के अंदर है प्रेम विवाह का प्रचलन। ऑप्शन सी इसमें बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है मरने मरने वाले व्यक्ति के मुंह में शराब की बूंदें डालने का प्रचलन किस जनजाति में है? तो ये मरने वाले व्यक्ति के मुंह में ये कंजर जाति में, और एकता भी किसमें है? कंजर जाति के अंदर है, ये याद रखना आप। भीलों के घर कहलाते हैं, तो भीलों के घर को टापरा या कुक कहा जाता है, तो ऑप्शन इसमें बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने एक ही आंदोलन के माध्यम से जनजातियों को संगठित किया था? तो एक ही आंदोलन किसने चलाया था? क्वेश्चन ऐसा भी आ रख आ सकता है और बहुत बार आ रखा है ये क्वेश्चन, तो ऑप्शन इसमें सी बिल्कुल राइट आ जाएगा, मोतीलाल तेजावत है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है मीणा का अर्थ होता है, तो मीणा का अर्थ होता है मीन या मछली होता है, तो मीणा का अर्थ ऑप्शन इसमें डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में मीणा के पश्चात किस जनजाति की संख्या सर्वाधिक पाई जाती है? तो मीणा के पश्चात जो सर्वाधिक जनसंख्या है वो भीलों की पाई जाती है, तो इसमें ऑप्शन डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। और इसका क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि सबसे प्राचीन जनजाति कौन सी है, तो भील है, इस बात का आप ध्यान रखना। यदि चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आदिवासी समुदाय में वर पक्ष द्वारा वधू के पिता को धनराशि देने की प्रथा प्रचलित है जो कहलाती है, तो इसे दापा कहा जाता है, तो ऑप्शन इसमें डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।